अब इसी के साथ कंटिन्यूएशन में थोड़ा सा Circular Motion के इंपॉर्टेंट पॉइंट, पॉइंट्स को रिवाइज कर लेते हैं। हालांकि मैंने ऑलरेडी टाइम एक्सीड कर दिया है, बट ठीक है, मेन मेन पॉइंट्स अपन जल्दी जल्दी रिवाइज कर लेते हैं Circular Motion का। इसमें Circular Motion में जो मेन मेन पॉइंट्स आपको JEE मेंस के लिए ध्यान रखना चाहिए, एक तो जितने भी आपके डेफिनेशंस हैं एंगुलर वेक्टर्स यहीं पर इंट्रोड्यूस होते हैं आपके syllabus में, तो जो भी आपके, अ, एंगुलर वेक्टर्स हैं उनके डेफिनेशंस को जरूर ध्यान रखें। एंगुलर पोजीशंस हो गया, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हो गया। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट में भी ये वाली बात कि वो जब इनफाइनाइटली स्मॉल होता है तो वेक्टर की तरह ट्रीट होता है, लेकिन जब वो, अ, फाइनाइट होता है तो वो वेक्टर की तरह ट्रीट नहीं होता क्योंकि वो कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो नहीं करता। ये वाली बात अपने को ध्यान रहना चाहिए। एंगुलर वेलोसिटी एवरेज होता है total displacement, angular displacement upon total time. ये बेसिकली ये जो टर्म है ना बच्चों, ये होता है टोटल कितना एंगल रोटेट किया, जो रेडियस वेक्टर है वो कितना एंगल रोटेट किया, that is what is angular displacement, और कितना टाइम इंटरवल है उसको डिवाइड करके। बहुत एनालॉगस होते हैं फॉर्मूले जो हमारे लीनियर काइनेमेटिक्स होते हैं और यहाँ पे जो Circular Motion में जो एंगुलर काइनेमेटिक्स है, इनके फॉर्मूले बहुत ही सिमिलर होते हैं। आप चाहो तो रिले-, ऐसे अभी अभी आपने काइनेमेटिक्स रिवाइज किया है तो मेरा एडवाइस है जब आप काइनेमेटिक्स में डेफिनेशंस रिवाइज करते हैं साथ ही साथ इसको एक तरफ रिवाइज कर लो। जैसे वहां पर भी एवरेज वेलोसिटी पढ़ते हैं अपन तो ऐसा ही आता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, तो यहाँ पे बस एंगुलर डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम इस तरह से करके अपन डिफाइन किया हुआ है। इसका यूनिट रेडियन पर सेकेंड है, है ना। Rate of change of angular position, that is d theta by dt, this is what is instantaneous angular velocity, है ना। इसका भी यूनिट सेम ही रहेगा, किस रेट से रेडियस वेक्टर रोटेट करता है ना, वो है ये, है ना, उसका rate of change angular acceleration. ये, अ, इन चीजों पे अपने को यहाँ पे, अ, ऐसी क्लासेस में, मैराथन क्लासेस में बहुत टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत, अ, ऑब्वियस वाली चीजें हैं जो किसी भी, अ, जगह आप तैयारी करो ये चीजें आपको याद होनी ही चाहिए। ये भी आप एक चीज नोटिस कर सकते हो, एनालॉगस होते हैं ये बहुत ज्यादा, जो आपके लीनियर काइनेमेटिक्स वाली जो डेफिनेशंस होते हैं उससे बहुत ज्यादा ही, अ, ये एनालॉगस है। जैसे वहां भी एवरेज एक्सेलरेशन हम वैसे ही डिफाइन करते हैं, change in velocity upon time, है ना। यहाँ पर भी हम change in angular velocity upon time define कर रहे हैं, और ये इंस्टेंटेनियस एंगुलर एक्सेलरेशन है, rate of change of angular velocity. Direction की अगर बात करें तो अगर ओमेगा मतलब एंगुलर वेलोसिटी और एंगुलर एक्सेलरेशन अगर सेम डायरेक्शन में होते हैं तो एंगुलर वेलोसिटी बढ़ता है, या एंगुलर वेलोसिटी बढ़ रहा हो तो हम कह सकते हैं कि एंगुलर एक्सेलरेशन और एंगुलर वेलोसिटी का डायरेक्शन सेम है। घट रहा हो एंगुलर वेलोसिटी तो हम कह सकते हैं कि ऑपोजिट डायरेक्शन में एंगुलर एक्सेलरेशन और एंगुलर वेलोसिटी। हालांकि वैसे तो डायरेक्शन टॉर्क के डायरेक्शन में होता है, हम कहते हैं टॉर्क जिस डायरेक्शन में उस डायरेक्शन में अल्फा है एंगुलर एक्सेलरेशन, बट यहाँ पे ओमेगा के टर्म्स में उसको पढ़ने का प्रचलन है, है ना। ये अगर जैसे अल्फा कांस्टेंट है, हम वहां पे लीनियर काइनेमेटिक्स में पढ़ते हैं कि ए कांस्टेंट हो, एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो, तो तीन इक्वेशन ऑफ मोशन निकल के आते हैं अपने पास, v equals to u plus a t। तो वैसे ही रिलेटेड है यहाँ पर भी, ओमेगा थीटा और अल्फा वैसे रिलेटेड है। थीटा से ओमेगा डिफरेंशिएट करके जा सकते हैं, d theta by d t करेंगे तो ओमेगा मिलेगा और d omega by d t करेंगे तो ये अल्फा एंगुलर एक्सेलरेशन मिलेगा। तो ये, ये कुछ भी नहीं है, ये d theta by d t है, है ना, और ये d omega by d t है।
तो अगर अल्फा कांस्टेंट है तो जैसे वहां पे अपने पास x, v और a में रिलेशन होते हैं, तो सिमिलरली वेरी एनालॉगस रिलेशन है यहाँ पर भी। तो यहाँ पर भी अगर अल्फा कांस्टेंट है और अपन इंटीग्रेट करके वो तीन इक्वेशंस जो वहां पे इक्वेशन ऑफ मोशन के नाम से हम पढ़ते हैं, same relation we can get here. Omega final is omega initial plus alpha t. ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है, theta is angular displacement, तो s equals to ut plus half a t square के एनालॉगस हो गया, and v square u square a s के टू ए एस के एनालॉगस ये वाला हो गया, है ना। तो ये आ, कुछ बातें हैं जो ये क्वाइट ऑब्वियस हैं, इसमें बहुत टाइम वेस्ट नहीं करना चाहेंगे। इसके आ, मेरा एक एडवाइस ये भी कि हालांकि डायरेक्ट सवाल तो इन पे नहीं आते, पर कुछ चीजों का यूज हो सकता है एज अ टूल, ये यूज होते रहते हैं इधर उधर, है ना। तो कुछ क्वेश्चंस आप खुद से जो आपके जो भी मटेरियल आपने प्रैक्टिस किया हो, बहुत सिंपल लेवल के भी क्वेश्चंस इसके आप प्रैक्टिस कर लो, जस्ट टू एक बार आपका डेफिनेशंस आपको रिकॉल हो जाए, ब्रशअप हो जाए उस बेसिस पे, है ना। हालांकि डायरेक्ट सवाल आने के चांसेस इन पे बहुत ही कम होते हैं। वी ओमेगा और आर में Circular Motion में जो रिलेशन है ये अपने को जरूर रिवाइज करना चाहिए। एक तो वेक्टर फॉर्म होता है वी का, ओमेगा क्रॉस आर, है ना, और अगर इसे प्लेनर मोशन दिखा रखा है सर्कुलर यहाँ पे, तो वेलोसिटी उसी प्लेन पे है, टेंजेंट टू द पाथ, और जिस डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है उस डायरेक्शन में फिंगर्स को कर्ल करते हैं, तो राइट हैंड थंब रूल कहते हैं इसको, इससे ओमेगा की डायरेक्शन मिलती है अपने को। तो वो उस प्लेन के ही परपेंडिकुलर रहता है, तो वी के परपेंडिकुलर हो गया क्योंकि वी उस प्लेन में है, और वी और आर रेडियस हो गया, और ये velocity tangential to the path होती है, तो वी और आर भी परपेंडिकुलर होते हैं आपस में। तो बेसिकली we, are और ओमेगा आपस में तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं। और ये वेक्टर रिलेशन ध्यान रखें, वी ये स्केलर फॉर्म में वी ओमेगा आर हो गया क्योंकि दोनों के बीच का एंगल 90 है, तो sine theta basically omega r में कन्वर्ट हो गया। लेकिन वो जो क्रॉस प्रोडक्ट के फॉर्म में अगर ध्यान रहे तो और अच्छा है, v is omega cross r, है ना। ये एग्जाम्पल में मैं टाइम वेस्ट नहीं करना चाहूंगा क्योंकि बहुत सिंपल सा और अपने को और ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं। आप वीडियो आपके पास अवेलेबल है यूट्यूब वगैरह पे, हमारे सोशल हैंडल्स पे, आप चाहो तो ऐसे ये एक बार जस्ट फॉर्मूले को रिवाइज कराने के लिए जो फॉर्मूला हमने पढ़ा उसके लिए ये एग्जाम्पल लिया था। कांस्टेंट अल्फा का एग्जाम्पल है, खुद से देखना इसको, और इसमें सोल्यूशन भी हमने लिख रखा है, है ना, तो इसको एक बार प्रैक्टिस के तौर पे इसको आप यूज कर सकते हो। रिलेटिव वाला जो ओमेगा यहाँ पे थोड़ा इंटरेस्टिंग रहता है क्योंकि लीनियर काइनेमेटिक्स में जनरली रिलेटिव हम डिफाइन करते हैं V A velocity of A with respect to B as V A minus V B, है ना। बट यहाँ पे omega A with respect to B is not omega A minus omega B, rather हम यहाँ पे क्या करते हैं, रिलेटिव लेने के लिए एक पॉइंट, किसी पॉइंट का ओमेगा निकालना हो किसी दूसरे पॉइंट के रेस्पेक्ट में, तो जैसे मान लो इसकी वेलोसिटी इधर है, ये ए पॉइंट है लेटेस्ट से, इसकी ये पॉइंट बी है, इसकी कोई रैंडम वेलोसिटीज बना रखा है मैंने, तो वेलोसिटीज जो लाइन ज्वाइनिंग के परपेंडिकुलर होती है उनको लेते हैं अपन। जैसे इस वाली वेलोसिटी, ये नेट वेलोसिटी है ए की और ये नेट वेलोसिटी है बी की, तो इसका वो कंपोनेंट लेंगे जो लाइन ज्वाइनिंग के परपेंडिकुलर है, और इसका भी वो कंपोनेंट लेंगे जो लाइन ज्वाइनिंग के परपेंडिकुलर है, और रिलेटिव वेलोसिटी लेके लेंथ से डिवाइड कर देंगे, तो इससे अपने को मिलेगा angular velocity of A with respect to B या बी का angular velocity with respect to A, they both are same thing, है ना।
यहाँ पे omega A minus omega B का जो मतलब होता है ना बच्चों, वो होता है जैसे मान लो यहाँ पे एक फिगर के थ्रू दिखा रखा है कि ए और बी दो अलग अलग सर्कल में मूव करें या सेम सर्कल में मूव करें, तो इनके रेडियस वेक्टर के बीच का जो एंगल है वो किस रेट से चेंज हो रहा है, इस बात को दर्शाता है omega B minus omega A, इस बात को रिप्रेजेंट करता है, है ना, किस रेट से इन दोनों के बीच का एंगल चेंज हो रहा है, है ना। ये है omega B minus omega A. ये रिलेटिव एंगुलर वेलोसिटी नहीं है। जिसे इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं कि दो अलग अलग सर्कल में मूव कर रहे हैं, अभी ये बी के सामने ए है, या कितनी देर बाद वापस मीट करेंगे, तो उस केस में ऐसे ही करते हैं, omega B minus omega A निकाल लें कि इनके बीच का, इनके रेडियसेस के बीच का जो एंगल है वो किस रेट से चेंज हो रहा है, और वो टू पाई वगैरह से डिवाइड करके उसको कितने टाइम बाद वापस से उसके सामने आएगा, इस तरह से अपन सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे उसी बात को मैंने एग्जांपल के थ्रू रिप्रेजेंट कर रखा है कि बी पॉइंट का वेलोसिटी, ए पॉइंट का वेलोसिटी, और ए का रिस्पेक्ट में ए का ओमेगा बी के रिस्पेक्ट में निकालो या बी का ओमेगा ए के रिस्पेक्ट में निकालो, they both are same thing. तो लाइन ज्वाइनिंग के परपेंडिकुलर डायरेक्शंस पे वेलोसिटीज को पहले तोड़ लें, यहाँ पे तोड़ के दिखा भी रखा है। तो लाइन ज्वाइनिंग के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो वेलोसिटीज हैं उनका रिलेटिव लो, ये लेके दिखाया है यहाँ पे, और उस लेंथ से लाइन ज्वाइनिंग की लेंथ से डिवाइड करो तो you will get omega of B with respect to A या omega of A with respect to B. दो तरह के एक्सेलरेशन होते हैं Circular Motion में, इनको जरूर रिवाइज करें एक बार, टेंजेंशियल और सेंट्रीपिटल। टेंजेंशियल है rate of change of speed, speed को चेंज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। टेंजेंशियल एक्सेलरेशन अगर वेलोसिटी के डायरेक्शन में हो तो वो इंक्रीज करेगा, अपोजिट हो तो डिक्रीज करेगा, और अगर जीरो हो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन तो वो यूनिफॉर्म Circular Motion होता है और उसमें ओमेगा भी कांस्टेंट हो जाएगा, वेलोसिटी कांस्टेंट है तो ओमेगा भी कांस्टेंट हो जाएगा। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन ओमेगा स्क्वायर आता है, यही एक्चुअली रिस्पॉन्सिबल होता है डायरेक्शन चेंज के लिए। अगर टेंजेंशियल एक्सेलरेशन ना भी हो तो भी बॉडी सर्कल में घूम सकती है, वो यूनिफॉर्म Circular Motion रहेगा, but there must be centripetal acceleration for body to perform Circular Motion. यहाँ पे रिजल्टेंट जो नेट एक्सेलरेशन है that will be resultant of both the acceleration, tangential and centripetal. ये छोटा सा एग्जांपल यहाँ पे आप देख सकते हैं बच्चों कि बॉडी मूव कर रहा है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन उसका कांस्टेंट है, क्वेश्चन में दे रखा है, और टोटल एक्सेलरेशन इतना हो जाता है तब वो स्लिपिंग स्टार्ट हो जाती है, ऐसा लिखा हुआ है। तो कितना एंगल वो घूम चुका होगा निकालना है। तो यहाँ पे आ, हम क्या कर रहे हैं, ओमेगा इनिशियल जीरो है, इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी, और वो मूव करना स्टार्ट करता है, उसका टेंजेंशियल एक्सेलरेशन क्वेश्चन में मेंशन्ड था। तो यहाँ पे आ, यही यूज किया मैं कि नेट एक्सेलरेशन इसका वन हो जा रहा है उस मोमेंट पे जब वो स्लिप कर रहा है, तो उसको यूज करके मैंने यहाँ पे ए टी स्क्वायर और ए सी स्क्वायर लिख करके नेट एक्सेलरेशन के बराबर किया है, है ना। आ, तो ए टी अपने को क्वेश्चन में गिवन है पॉइंट सिक्स, यहाँ से ए सी की वैल्यू, ए सी की वैल्यू को लिखने के लिए भी मैंने वी स्क्वायर you square का जो एनालॉगस फॉर्म है यहाँ पे omega final square omega initial square, उसको यूज कर रखा है, क्योंकि अपने को बेसिकली एंगल निकालना है कितना एंगल रोटेट कर गया होगा। तो ओमेगा स्क्वायर फाइनल ओमेगा हो गया यहाँ पे, और टू अल्फा थीटा ये एंगुलर एक्सेलरेशन है और थीटा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है। तो यहाँ पे बेसिकली ओमेगा स्क्वायर are लाने के लिए पहले ओमेगा स्क्वायर निकाला और आर से मल्टीप्लाई कर लिया तो ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन बन गया। इसी चीज को यहाँ पे पुट कर लिया मैंने।
तो यहाँ से हम थीटा की वैल्यू निकाल सकते हैं कि कितना एंगल रोटेट कर रहा होगा। तो बेसिकली यहाँ भी जो आइडिया है वो यही है कि नेट एक्सेलरेशन जो होता है, जैसे यहाँ पे वन नेट एक्सेलरेशन था, तो सेंट्रीपिटल और टेंजेंशियल का रिजल्टेंट है वो जो स्पीड को चेंज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है वो है टेंजेंशियल, और जो सेंट्रीपिटल है ओमेगा स्क्वायर आर बोलो या वी स्क्वायर बाय आर बोलो, वो इन इक्वेशंस में जो अल्फा इन्वॉल्व हो रहा है omega square sorry omega initial square plus two alpha theta, वहां से हमने ओमेगा स्क्वायर की मदद से ओमेगा स्क्वायर आर लिख करके टेंजेंशियल सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन निकाला है। डायनामिक्स ऑफ Circular Motion में मेनली दो इक्वेशंस या दो डायरेक्शन में मेनली यूज करनी पड़ती है इक्वेशन अपने को। एक तो m v square by r net force लिखें सेंट्रीपिटल डायरेक्शन में और न्यूटन लॉ लिख करके उसको m v square by r के बराबर कर दें। एक टेंजेंशियल डायरेक्शन में नेट फोर्स लिखें, ये बेसिकली और कुछ नहीं है, न्यूटन्स लॉ है सेंट्रीपिटल और टेंजेंशियल डायरेक्शन में, उसको एम ए टेंजेंशियल कर लें। ए टेंजेंशियल को आप अल्फा आर भी लिख सकते हैं। एक छोटा सा एग्जांपल है बच्चों उस डायनेमिक्स को समझने के लिए। जैसे यहाँ पे ब्लॉक है, उसमें एक स्प्रिंग है और वो मूव कर रहा है सर्कल में, तो जैसे यहाँ पे एक्स एक्सटेंड हो गया होगा स्प्रिंग, तो एक्स का फोर्स जो है वो एक्ट कर रहा होगा एज सेंट्रीपिटल फोर्स, और उसको हमने के एक्स को लिख रखा है एम ओमेगा स्क्वायर आर। इसका नेचुरल लेंथ एल है और एक्स एक्सटेंड हो गया है, तो बेसिकली ये कुछ भी नहीं है, न्यूटन्स लॉ लिख रखा है हमने सेंट्रीपिटल डायरेक्शन में, फोर्स बराबर एम ओमेगा स्क्वायर आर। हाँ, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जो अपने को याद रखना है, radius of curvature. Radius of curvature कोई भी सर, कोई भी पाथ हो, कर्वेचर हर पॉइंट उस पाथ का एक सर्कल का पार्ट एज्यूम किया जा सकता है। तो हम यहाँ पे किसी भी पॉइंट पे रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालते हैं तो मानते हैं कि वो एक सर्कल का पार्ट है, तो उस पॉइंट पे जो नेट स्पीड है उसका स्क्वायर लेते हैं और नॉर्मल डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन है, मतलब एक्सेलरेशन जो वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है, उसको डिवाइड करते हैं तो अपने को रेडियस ऑफ कर्वेचर मिलता है। इसको ध्यान रखें, ये फॉर्मूला एक इंपॉर्टेंट है। इसका एक मैथमेटिकल फॉर्म भी होता है कि अगर कर्व की इक्वेशन आपको डायरेक्ट दे रखी हो, डायरेक्टली आप ये रिजल्ट यूज कर सकते हैं। ये आ, मेरा एडवाइस है कि याद रखें Circular Motion में। बहुत ज्यादा थ्योरी नहीं है बताने को इसमें, लेकिन जो मेन मेन पॉइंट्स है वो मैं आपको रिवाइज कर दे रहा हूँ। ये dy by d x first differentiation हो गया और सेकंड डिफरेंशिएशन है यहाँ पे। इस रिजल्ट को यूज करें, अगर y कर्व की इक्वेशन दी हो डायरेक्टली यूज करके आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर हमारे पास y equals to a x square दिया हुआ था, तो इसको हमने डायरेक्टली यहाँ पे ए एक्स स्क्वायर का फंक्शन दिया हुआ है, तो फर्स्ट डिफरेंशिएशन निकाला, सेकंड डिफरेंशिएशन निकाला और डायरेक्टली इस फॉर्मूले में हमने पुट कर दिया। X इक्वल्स टू जीरो पे अपने को निकालना था, यहाँ पे क्वेश्चन में मेंशन था। फर्स्ट डिफरेंशिएशन निकाला, x को जीरो पुट किया, सेकंड डिफरेंशिएशन तो एक कांस्टेंट ही आ रहा है, तो उसको पुट कर लिया हमने सीधा इस रिजल्ट पे और radius of curvature find out किया। वर्टिकल Circular Motion में भी बेसिकली अपने पास वही दो ही इक्वेशन होते हैं, टेंजेंशियल और सेंट्रीपिटल डायरेक्शन में न्यूटन्स लॉ, और उसके अलावा एक इक्वेशन होता है अपने पास एनर्जी कंजर्वेशन का। इसमें जो मेन मेन पॉइंट्स हैं वो है कि अगर रस्सी से ब्लॉक को बांध के घुमा रहे होते हैं तो लोवेस्ट पॉइंट पे root five G L speed required होती है सर्कल कंप्लीट कराने के लिए।
और टॉप मोस्ट पॉइंट पे जाकर के टेंशन जीरो होने का डर रहता है। ए से बी वाले पॉइंट के बीच Circular Motion स्टॉप हो सकता है या बी से सी के बीच में। तो ए से बी के बीच में अगर स्टॉप होता है, ए से बी का मतलब है मेरे लिए ये वाला क्वार्टर है ना, ये वाला क्वार्टर, इस बीच में Circular Motion स्टॉप होने का कारण रहता है स्पीड जीरो होना। ये सारी बातें क्लास में हम बहुत डिटेल में पढ़ाते हैं, यहाँ पे बस मैं रिवाइज करा रहा हूँ एक बार। और ये इस वाले क्वार्टर में Circular Motion होने बंद होने का जो कारण होता है वो टेंशन का जीरो होना मेन कारण रहता है। तो यहाँ पे अगर हम Circular Motion कंप्लीट करने की बात करते हैं तो रस्सी से अगर बंधा हुआ है तो इसके बाद टेंशन जीरो होने का डर रहता है और यहाँ पे minimum speed root five G L देनी पड़ती है। उस मोमेंट पे यहाँ पे स्पीड रूट जी एल बचती है, जो एनर्जी कंजर्वेशन से हम निकाल भी सकते हैं। लेकिन अगर ये रॉड है, लेट अस से ये रॉड होता बच्चों, तो उस केस में ये यहाँ पे वही वाली बात बता रखी है कि यहाँ पे स्पीड जीरो होता है तो Circular Motion बंद होता है, और यहाँ पे इस वाले रीजन में टेंशन जीरो होने का डर रहता है Circular Motion अगर बंद होता है तो। तो मिनिमम स्पीड जो देनी पड़ती है रस्सी वाले केस में, स्ट्रिंग हो तो वो रूट फाइव जी एल उसकी वैल्यू आती है। वो भी इस तरह से आती है कि इस वाले पॉइंट पे आप टेंशन को जस्ट जीरो करो, कि ऐसा मान रहे हैं टेंशन जस्ट यहाँ पे जीरो हो रहा है, उसके पहले कहीं भी जीरो नहीं हो रहा है, तो सर्कल कंप्लीट कर जाएगा वो। अगर उसी केस में वो रॉड होता ना, जैसे यहाँ पर भी वो सेम केस है, जो फोर्स Circular Motion, जैसे वहां पे रस्सी था, tension, tension was responsible for Circular Motion, यहाँ पे नॉर्मल रिस्पॉन्सिबल होगा Circular Motion के लिए। तो ये नॉर्मल रिस्पॉन्सिबल Circular Motion के लिए नॉर्मल जीरो होने का डर है, तो जो फोर्स Circular Motion करा रहा है उसके जीरो होने का डर है, तो वो रूट फाइव जी एल आएगा। यहाँ पे जाकर के नॉर्मल को जस्ट जीरो करो, यहाँ पे मिनिमम होगा नॉर्मल, है ना। तो वहां पे अगर जस्ट जीरो हो रहा है, इसका मतलब यहाँ कहीं पे भी जीरो नहीं हो रहा है। उससे कंडीशन आती है यहाँ पे स्पीड जो होनी चाहिए इसकी कम से कम रूट फाइव जी एल होनी चाहिए। बट अगर नॉर्मल जीरो होने का डर या फोर्स जो Circular Motion करा रहा है उसके जीरो होने का डर नहीं हो, तो वो रिजल्ट रूट फोर जी एल होता है, जो कि काफी फेमस रिजल्ट है। जैसे रॉड से अगर आप बॉल को बांध दो या रिंग को फंसा दिया हो किसी ट्रैक में, तो ऐसे केसेस में वो फोर्स जीरो होने का डर नहीं है, और ऐसे केसेस में जो रिजल्ट आता है वो अपने को रूट फोर जी एल मिलता है, है ना। यहाँ पे एक एग्जांपल ले रखा है जिसमें हमने इस ट्रैक पर एक ब्लॉक को रिलीज किया है और पूछा है किस एंगल पे जाके कॉन्टैक्ट को छोड़ देगा। तो मैंने मान लिया थीटा एंगल पे आके कॉन्टैक्ट को छोड़ देगा और इसकी एफबीडी बनाई तो एमजी नॉर्मल, एमजी के दो टुकड़े किए, एक इधर सेंट्रीपिटल डायरेक्शन में और एक टेंजेंशियल डायरेक्शन में आएगा। यहाँ पे कॉन्टैक्ट लूज हो रहा है तो नॉर्मल को जस्ट जीरो कर दें, तो सिर्फ फोर्सेस जो बचेंगे यहाँ पे वो एमजी का एक कंपोनेंट इधर बचेगा और एमजी का एक, ये बचेगा एमजी कॉस थीटा और ये आएगा एमजी साइन थीटा। तो सेंट्रीपिटल डायरेक्शन में only force will be mg sine theta, mg cos theta, और उसको mv स्क्वायर बाय are के बराबर करके हम वीबी की वैल्यू वहां पे स्पीड निकाल सकते हैं, है ना। वहां पे स्पीड और वो, अ, हाइट वगैरह भी थीटा की वैल्यू यहाँ पे जैसे कि सेकंड पार्ट में देख सकते हो, वेलोसिटी पूछा है, फर्स्ट पार्ट में एंगल पूछा है और हाइट भी पूछा है, तो एक बार एंगल आ जाएगा तो हम हाइट भी निकाल सकते हैं। तो बेसिकली एक इक्वेशन तो यहाँ पे हमने Circular Motion की लिख ली, इस डायरेक्शन में न्यूटन्स लॉ लिखा, नॉर्मल को जस्ट जीरो किया, और इस डायरेक्शन में जो फोर्स था वो एम जी कॉस थीटा था, तो एम जी कॉस थीटा को हमने M V square by R किया, एक रिलेशन यहाँ से है और दूसरा एनर्जी कंजर्वेशन, यहाँ से यहाँ के लिए आप मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व कर लें तो आपको थीटा और वी दोनों की वैल्यू मिल जाएगी। वंस यू गेट थीटा आप ये हाइट भी निकाल सकते हैं कितने हाइट पर आकर के वो कॉन्टैक्ट लूज हो रहा होगा। तो ये जनरली जो डायनेमिक्स के सवाल रहते हैं ना वर्टिकल Circular Motion में, उसमें आप दो बातों का ध्यान रखें। एक तो आपको न्यूटन्स लॉ की डायनेमिक्स की इक्वेशन लिखनी है सेंट्रीपिटल डायरेक्शन में या टेंजेंशियल डायरेक्शन में। दूसरा एक एनर्जी कंजर्वेशन यूज कर लो, ज्यादातर केसेस में इनसे सवाल आपके सॉल्व हो जाएंगे डायनेमिक्स वाले। ये भी, अ, उसी तरह का एक एग्जाम्पल है वर्टिकल Circular Motion का। यहाँ पे हमने रूट फाइव जी एल नहीं देके रूट थ्री जी एल स्पीड दिया है बॉडी को, तो जाहिर सी बात है रूट टू जी एल देने पे ये वाला पॉइंट क्रॉस होता है, रूट टू जी एल से ज्यादा स्पीड दिया तो ये वाला पॉइंट तो क्रॉस हो जाएगा, बट वो सर्कल कंप्लीट नहीं कर पाएगा क्योंकि रूट फाइव जी एल से कम की स्पीड है। तो एक पॉइंट पे आकर के रस्सी लूज हो जाएगी और उसके बाद उसका मोशन प्रोजेक्टाइल हो जाएगा। तो मैक्सिमम हाइट इस क्वेश्चन में निकलवाइए कि कितने मैक्सिमम हाइट तक जाएगा। तो पहले तो यहाँ पर ला करके सेम वही जो पिछले वाले सवाल में किया कि यहाँ पर ला करके इसका टेंशन को जस्ट जीरो कर दो, एक टेंशन फोर्स होगा, एक एमजी का कंपोनेंट आएगा, और टेंशन को जस्ट जीरो करें और यहाँ से यहाँ एनर्जी कंजर्व करें तो वी की वैल्यू, यहाँ की स्पीड की वैल्यू मिल जाएगी। और फिर यहाँ से मैक्सिमम हाइट वाला फॉर्मूला लगा करके कितना फर्दर हाइट तक जाएगा वो हम कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने वो करके दिखाया है, ये खुद के आपके, अ, प्रैक्टिस के लिए ये सवाल इसमें दिया है वीडियो के लिए, ताकि जब आप एक बार फर्दर इसको कभी रिवाइज करो तो एक बार सवाल में, क्योंकि इससे सोल्यूशन भी पहले से डाल के रखा है कि आपको उसकी कोई दिक्कत नहीं आए। खुद से प्रैक्टिस के लिए सवाल है, ट्राई करना। मैंने तरीका बता दिया है कि यहाँ पे आके थीटा एंगल पे मान करके इसका एफबीडी बनाना, टेंशन को जस्ट जीरो करना और Circular Motion की इस डायरेक्शन में इक्वेशन लिखना एम जी कॉस थीटा बराबर M V square by R. यहाँ से एनर्जी कंजर्व करना, तो यहाँ की स्पीड और ये एंगल थीटा मिल जाएगा। तो यहाँ तक की height L plus L cos theta तो हो ही गई, फर्दर प्रोजेक्टाइल मोशन करते हुए कुछ हाइट तक जाएगा, वो यहाँ से फर्दर प्रोजेक्टाइल मोशन वाले मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला लिख करके वो हाइट ऐड कर लेना। सर्कुलर टर्निंग ऑफ रोड्स में, अ, जो बात इंपॉर्टेंट है कि अगर बैंक्ड रोड नहीं हो तो जो अलाउेबल स्पीड होती है वो ये वाली होती है, इसको ध्यान रखें, v is less than root over of mu r g, and again circular motion friction ही रिस्पॉन्सिबल रहता है ऐसे केसेस में Circular Motion के लिए। तो m v square by r के बराबर करके वो जो रेंज है स्पीड, जो अलाउेबल स्पीड है वो हम निकाल सकते हैं। इसी स्पीड को हम बढ़ा सकते हैं बैंकिंग करके, उसके फॉर्मुलेज भी अपन अगर ध्यान रखें तो बहुत, अ, सही रहता है ये exam, examination point of view से कि वी मैक्स और वी मिन का जो फॉर्मूला है कि फ्रिक्शन अगर अवेलेबल हो तो क्या क्या मैक्सिमम और मिनिमम स्पीड अलाउड है किसी बैंक्ड रोड में। यहाँ पे थीटा बैंकिंग एंगल है और V max V min allowable range है स्पीड्स के जो हम बैंक रोड में यूज कर सकते हैं।
एक इसमें Circular Motion में रोटेशन ऑफ अर्थ का इफेक्ट थोड़ा सा अपन डिस्कस कर लेते हैं, जो कि एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अर्थ के रोटेशन के कारण जो वेइंग मशीन की रीडिंग आएगी, जो नॉर्मल आता है अपेरेंट वेट, वो अपने को अलग मिलता है, इसमें कुछ एरर मिलता है, वेट ट्रू नहीं मिलता है। अपेरेंट वेट निकाल के यहाँ पे दिखा रखा है, जो नॉर्मल की वैल्यू आएगी वो सेंट्रीपिटल डायरेक्शन में इस ब्लॉक के लिए अगर इक्वेशन लिखें अपन तो आप देख सकते हैं एक नॉर्मल का फोर्स इधर लग रहा है और एक कंपोनेंट आएगा स्यूडो फोर्स का, ये, ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का एम ओमेगा स्क्वायर आर इस डायरेक्शन में। तो बेसिकली वेइंग मशीन जो रीडिंग देगा वो नॉर्मल की रीडिंग देगा और वो एम जी नहीं आएगा, वो M G minus M omega square R है। ये आर इस सर्कल का रेडियस है जो कि radius of earth into cos theta के बराबर है। आप देख सकते हैं इस एक्सप्रेशन से कि थीटा जीरो है इक्वेटर पे, तो अर्थ के रोटेशन का इफेक्ट मैक्सिमम है इक्वेटर पे और पोल्स पे वो इफेक्ट अपने को दिखाई नहीं पड़ेगा। तो ये अपेरेंट वेट है, ये अर्थ के रोटेशन के कारण अपने को जो है वो वेइंग मशीन की रीडिंग जो है वो कुछ अलग मिलती है एमजी से। इस पे एक सवाल पुराना एग्जाम में आया हुआ सवाल ये कि apparent weight of body zero हो जाए, इसके लिए ओमेगा कितना होना चाहिए। तो ये जो हमने ओमेगा निकाल रखा है कि क्या अपेरेंट वेट आता है ओमेगा के टर्म्स में, M G minus M omega square cos square theta, इसको अगर अपन जीरो कर लें यहाँ पे तो अपन नॉर्मल को जीरो करके उस वैल्यू को अटेन कर सकते हैं कि वो रिजल्ट जो इक्वेटर पे है तो थीटा वाली टर्म जीरो हो गई, वो कॉस थीटा वाली टर्म वन बन जाएगी और M G will be equals to M omega square R. यहाँ से ओमेगा की value root over of G by R आएगी। तो मेरा ये एडवाइस है कि इस चीज को थोड़ा कैलकुलेशन करना आपको आना चाहिए कि अर्थ के रोटेशन के इफेक्ट से क्या अपन को अपेरेंट वेट मिलता है, है ना। तो this was all about circular motion, और अब नए टॉपिक के साथ आपको नेक्स्ट फैकल्टी आकर के एक्सप्लेन करेंगे।